जिलादिकारी विजेकिरन आनंद ने एनक्सी भवन की सभागार में 26 अप्रेल को आईजित होने वाले कच्छा एक से कक्षा आठ तक के परिक्षा को स्टकुसल संपने कराने के लिए बेसिक सक्षा विवाग के अधिकारियों के साथ बैठक की जिसके संबन में जिलादिकारी दो साल बाद बच्चे स्कूल आए हैं उनका कोविट की वज़े से पढ़ाई का जितना नुकसान हुआ है उसके आकलन करने के लिए या परिक्षा आयोजित की गई है इसके अलावा 26 अपरेल के दो दिन प्याद भी निपुन भारत मॉनिटरिंग से बच्चों के अभिवागों का रिपोर्ट कार्ड जारी किया जाएगा और अध्यापकों से समवाद स्थापित होगा इस तरह से हर तीन महीने पर बच्चों की परिक्षा करवाई जाएगी जिससे चातर पढ़ाई में दक्ष बन सके इस औसर पर बीएस से रामीद सिंग सहित अध्यापक मौजूद रहे इस समवन में गुरकपूर्णी उससे बात करते हुए जिलादिकारी विजखिनेन आनननी कहा करता है क्या अधर से लेखिने जो पर पहले जो कपिशार है मोड़ाई कि अधर पारभ तेक्ष्चरा के इस सरनाची अधरे अधर प्रचैन करेंगे उसकी प्रोषिक पोसेस्चों सुमझे के सांसरा इसके परिख्षा इसलिए परिख्षा इसलिए ना कुछा है? जाएगी। परिक्षा आपको पिश्वास है कि नतब भिजीन और हम्ज़ता हो जाएगी। हो जाएगा। कोई जिग्यासा नहीं है। जिग्यासा क्या है। हम सभी आपिजमे अपने संगुर बाट लिये हैं। पर अभिबावों कोंसे संभाज साफित करेंगे कि आपके बच्चे का आज ये दर्शिताय हैं आज विरकारिव सेक्षिनिक कारें पढ़िबाद करिए हम भी बच्चों को अच्छा बातावरन देंगे और उसके बाद हमें अच्छे प्रेनम देंगे यह हमारा प्लाइन है कि इसे एरड़ी को बीरियों को कोई लिग्या साथ तो पूछिये आज हमारे बेसिक शिक्षा विवाग के सभी आधिकारिगन हमारे एकडेमिक रिसोरस परसन स्टेटर रिसोर्स ग्रूप सभी के साथ विस्तर चर्चा हूई है चबईस तारह को हमारे जनपन में एक विशेश परिक्षा आयोजिन की जारी है कक्षा एक से कक्षा आठ के सभी चात्राओं के लिए क्योंकि वैश्विक मामारी के बाद स्कूल बंदोने के बाद दो साल बाद बच्चे अमारे स्कूल में वापस आये हैं उनकी दक्षतों में कितना नुक्सान हुआ है वो आंकलंग करने के लिए परिक्षा है और हमारे निपन बारत मॉनेटरिंग सेंटर के माद्यम से 24 की परिक्षा के बाद हम 2-3 दिन में ही सभी बच्चों के लिए रिपोर्ट कार्ड प्रिशित करेंगे अपने अभिवावकों को टीचर्स के माद्यम से उनसे संभास तापित होगा और एक बार ये बेसलाइन बन जाएगा तो नियमित रूप से हर तीमा में एक बार इसी तरह की परिक्षा हम करेंगे जो निपन बारत की दक्षताएं बारत सरकार ने निर्दारित की है उसके प्राप्त करने के लिए हम शिक्षकों को प्रेड़ित करेंगे अभिवावकों को प्रेड़ित करेंगे और बच्चों को हर एक बच्चे को ग्रेड कॉम्पेटिन बनाने के लिए ये सुनी हो जे तरीके से काम करें